दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक ऐसे एआई टूल के बारे में जिसने दुनिया के सबसे बड़े search engine Google को भी हिला के रख दिया है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं chat gpt की, जिसको बनाया है अमेरिकन कंपनी openAI ने। दोस्तों, इस कंपनी openAI की शुरुआत हार्वर्ड या स्टैनफोर्ड की किसी ड्रॉप आउट ने नहीं, बल्कि अमेरिकन बिजनेसमैन और प्रोग्रामर मिस्टर सैमुअल ऑल्टमैन ने की थी 2015 में। और ये कंपनी openAI स्टार्ट करने में मिस्टर ऑल्टमैन की मदद की थी दुनिया के सबसे बड़े पागल आदमी ने। जी हाँ दोस्तों, वही पागल आदमी जो दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से भी एक है। बिल्कुल सही गेस किया आपने, मैं बात कर रहा हूं मिस्टर इलॉन मस्क की। इलॉन मस्क की मदद से मिस्टर ऑल्टमैन ने इस कंपनी की शुरुआत की थी 2015 में। इस कंपनी की शुरुआत करने में दोस्तों इन दोनों के अलावा वैसे तो और भी कई सारे स्टेक होल्डर्स थे, जैसे कि पीटर थील, अमेजॉन और यहां तक कि हमारे घर की कंपनी इंफोसिस भी। अब वो बात अलग है कि मिस्टर इलॉन मस्क ने 2019 में इस कंपनी से रिजाइन कर दिया, ये कह के कि openAI का कुछ कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है उनके फ्यूचर प्रोजेक्ट टेस्ला एआई के साथ। लेकिन फिर भी मिस्टर इलॉन मस्क इस कंपनी openAI के साथ जुड़े रहे और नवंबर 2022 यानी कि दो महीने पहले chat gpt को openAI ने लॉन्च किया तो मिस्टर मस्क ने इसकी काफी तारीफ की। ये टूल दोस्तों अपनी परफॉर्मेंस की वजह से पूरी दुनिया में बहुत जल्दी वायरल हुआ है। ऐसा कहा जा रहा है कि chat gpt नाम के इस टूल के पास ऑलमोस्ट हर सवाल का जवाब है। लोग बड़ी बड़ी यूट्यूब की स्क्रिप्ट्स इसके ऊपर लिख रहे हैं, पोएम्स, एसेज और यहां तक कि कोडिंग भी इस टूल के थ्रू करवा रहे हैं। अगर आपको एक वेबसाइट बनानी है तो ये पूरी वेबसाइट का कोड भी लिख के आपको दे रहा है। हालत ये हो चुकी है दोस्तों कि न्यूयॉर्क के अंदर कई स्कूल्स ने इस टूल को अपने स्कूल के प्रीमाइसेस के अंदर बैन तक कर दिया है। लेकिन दोस्तों ये टूल आज भी एक टेस्टिंग फेज में है और अभी भी कई केसेस में ये फेल हो रहा है, मतलब कई केसेस में ये एक्यूरेटली जवाब नहीं दे रहा है। बट जैसा कि मैंने बताया, ये एक एमएल एप्लीकेशन है, machine learning application. ML application यानी कि वो एप्लीकेशन जो वक्त के साथ साथ अपने आप को इंप्रूव करती है, सीखती है यूजर के इनपुट्स के थ्रू। वैसे ही दोस्तों ये एप्लीकेशन भी एक एमएल एप्लीकेशन है जो कि वक्त के साथ साथ धीरे धीरे लर्न कर रही है, सीख रही है और इंप्रूव कर रही है अपने आप को खुद ही। अब दोस्तों सवाल ये आता है कि इतनी ज्यादा काम की एप्लीकेशन आपको free में आखिर क्यों मिल रही है? क्या ये हमेशा free रहने वाली है? क्या कभी भी openAI वाले chat gpt use करने का कोई चार्ज आपसे नहीं लेंगे? जवाब है नहीं। एक रीसेंट अपडेट के अकॉर्डिंग दोस्तों chat gpt का जल्दी ही एक पेड वर्जन लॉन्च होने वाला है जिसका नाम होगा chat gpt professional. openAI के को फाउंडर मिस्टर ग्रेग ब्रॉकमैन ने ट्वीट करके एक Google फॉर्म का लिंक शेयर किया है। वो बेसिकली एक सर्वे का फॉर्म है जिसमें कि उन्होंने पूछा है कि अगर chat gpt की सर्विस आपको पेड रूप में दी जाए, मतलब उसके लिए अगर आपसे पैसे लिए जाएं, तो क्या आप लोग ये सर्विस लेंगे, और अगर सर्विस लेंगे तो इसके लिए कितना अमाउंट आप लोग पे कर सकते हैं। इस तरह के और बहुत सारे सवाल उन्होंने इस फॉर्म में पूछे हैं। और ऐसे ही दोस्तों एक सवाल मैं भी आप लोगों से पूछता हूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक chat gpt use किया है तो क्या इसका पेड वर्जन आप लोग यूज करना चाहेंगे? अपनी राय मुझे दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए और याद रखिए ये सिर्फ एक अपडेट है, आगे जाके ये लोग अपना डिसीजन चेंज भी कर सकते हैं बिकॉज अभी ये लोग सिर्फ मार्केट रिसर्च कर रहे हैं। अगर इंफॉर्मेशन पसंद आई है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए stay safe and keep learning.